हेलो एवरीवन, study channel पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग क्लास टेन हिंदी एमआईएल का half yearly exam 2021 का question paper देखेंगे और साथ ही इसका फुल सोल्यूशन भी देखेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन वन का क, किस राजा ने विपत्तियों में भी सत्य का सहारा नहीं छोड़ा? इसका आंसर होगा राजा हरिश्चंद्र ने। ख नंबर देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? इसका आंसर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म बस्ती जिले के अगौना गांव में सन अठारह सौ चौरासी में हुआ था। देखिए टू का क, संत कबीर ने ईश्वर प्राप्ति का कौन सा सहज उपाय बताया है? इसका आंसर होगा सच्चे मन से ईश्वर की भक्ति करना ही कबीर के अनुसार ईश्वर प्राप्ति का सहज उपाय है। देखिए ख नंबर, संत कबीर दास ने जग को बौराया हुआ क्यों कहा है? तो इसका आंसर होगा संत कबीर दास ने जग को बौराया हुआ कहा है क्योंकि ईश्वर और धर्म के सच्चे मर्म को कहने पर जग वाले मारने दौड़ते हैं और झूठ कहने पर विश्वास कर लेते हैं। ग नंबर है, सीता ने ग्राम वधुओं के प्रश्न का उत्तर किस प्रकार दिया था? इसका आंसर होगा सीता ने ग्राम वधुओं के प्रश्न का उत्तर मुस्कुराकर तिरछे नेत्रों के इशारे से दिया था। घ नंबर है, किस परिस्थिति में रामचंद्र की आंखों से आंसू बह निकले थे? तो इसका आंसर होगा वन मार्ग में चलते हुए अपनी पत्नी सीता की आतुर परिस्थिति में देखकर रामचंद्र की आंखों से आंसू बह निकले थे। नेक्स्ट है, चारू चंद्र की चंचल किरणें कहाँ खेल रही थी तथा वसुंधरा सबके सोने पर क्या बिखेर देती है? आंसर है चारू चंद्र की चंचल किरणें जल और थल में खेल रही थी तथा वसुंधरा सबके सोने पर मोती बिखेर देती है। देखिए क्वेश्चन नंबर चार, निरानंद है कौन दिशा? कविता के इस प्रश्नवाचक पंक्ति में कवि का क्या आशय है? इसका आंसर होगा कविता की इस प्रश्नवाचक पंक्ति से कवि का यह आशय है कि पंचवटी में सभी दिशाओं में आनंद ही आनंद व्याप्त है। देखिए छह नंबर, कवि को अपनी ओर देखते हुए देखकर स्त्री सामने खड़े भवन की ओर क्यों देखने लगी? इसका आंसर होगा क्योंकि वह सामाजिक वैषम्य की ओर उसका ध्यान आकर्षित करना चाहती है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन थ्री, यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन आ गया। सभी लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोग को लास्ट में दिखा दूंगी, अभी आप लोग क्वेश्चन देख लीजिए। थ्री का क, तोड़ती पत्थर कविता का प्रतिपाद्य लिखिए। थ्री का ख है, विदाई का भाषण देने वाले के सामने धर्म संकट क्यों रहता है? ग नंबर है, पत्थर तोड़ती स्त्री समाज के किस वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रही है? अपना विचार प्रस्तुत कीजिए। ठीक है? घ नंबर है, पंडित आलोपी दीन मानवीय मानवीय गुणों के पारखी थे। इस कथन की पुष्टि कीजिए। ठीक है? अंगा नंबर है, अफसर सब जगह है, वह ऑन ड्यूटी सर्वव्यापी है। लेखक अफसर के बारे में ऐसा क्यों कहा है? स्पष्ट करो। चार नंबर है, चित्तवृत्ति किसे कहते हैं? इसकी महत्ता को दर्शाने के लिए लेखक ने क्या क्या उदाहरण दिए हैं? देखिए, छह नंबर है, मुंशी वंशीधर की चरित्रिक गुणों पर प्रकाश डालिए। देखिए, चार नंबर का अफसर पाठ के आधार पर अफसर की चरित्रिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। ख नंबर है, लेखक ने महाराणा प्रताप और राजा हरिश्चंद्र के उदाहरणों के माध्यम से क्या समझाना चाहा है? अथवा कबीरदास के अनुसार कैसे गुरु शिष्य अंतकाल में पछताते हैं, इस पछतावे का कारण क्या है? ठीक है, यहाँ से व्याकरण और रचना स्टार्ट होता है। प्रश्न फाइव, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखो। देखिए, पहला है असुर। असुर का होता है दानव, राक्षस। किरण, किरण का होता है ज्योति, प्रभा। कलम, कलम का होता है लेखनी और लेखा। मछली, मछली का होगा सफरी, मीन या फिर मत्स्य भी लिख सकते हैं। पेड़, पेड़ का होता है वृक्ष और तरु। ठीक है, नेक्स्ट है विलोम शब्द। विलोम शब्द लिखना है अज्ञ। अज्ञ का होगा विज्ञ। अंतरंग, अंतरंग का होगा बहिरंग। सुगम, सुगम का होता है दुर्गम। सुधा, सुधा का होता है विष। तम, तम का होता है ज्योति। ठीक है, सेवन नंबर है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्द जोड़ों के अर्थ का अंतर स्पष्ट करो। देखिए, पहला है अलिक और अलिक। तो अलिक मतलब ये पहला अलिक मतलब होता है जिसमें छोटी ई का मात्रा है उससे होता है ललाट, और जिसमें बड़ी ई का मात्रा है अलिक उससे होता है झूठा। तरनी और तरनी, तो जो छोटी ई का मात्रा वाला तरनी है उससे होता है सूर्य, और बड़ी ई का मात्रा वाला तरनी से होता है नौका। कोश और कोश, देखिए तलावेश्वर वाला जो कोश है इससे होता है शब्द संग्रह, और ये मूर्धन्य वाला जो कोश है इससे होता है खजाना।
द्वीप और द्वीप, तो जो छोटी ई का मात्रा द्वीप है इससे होता है हाथी, और बड़ी ई का मात्रा वाला द्वीप है इसका होता है टापू। चीर और चीर, जो छोटी ई का मात्रा वाला चीर है इससे होता है पुराना, और बड़ी ई का मात्रा वाला चीर से होता है वस्त्र। देखिए आठ नंबर, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्द समूहों के लिए एक एक शब्द लिखो। कौन नंबर है, जो अच्छे कुल से उत्पन्न हुआ है उसे कहते हैं कुलीन। देखिए ख नंबर, जिसके समान कोई दूसरा न हो उसे कहते हैं अद्वितीय। ग नंबर है, जिसे समझना कठिन हो उसे कहते हैं दुष्कर। घ नंबर है, रंगमंच के पीछे के स्थान को कहते हैं नेपथ्य। अंग नंबर है, जो लोगों को प्रिय लगता हो उसे कहते हैं लोकप्रिय। ठीक है, नाइन नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्द समूहों के समास साधित करके समास का नाम लिखो। ठीक है, पहला है अर्थ के अनुसार, तो इसका होगा यथार्थ और समास होगा इसका अव्ययी भाव समास। दूसरा है चंद्र के समान मुख, इसका समास साधित होगा चंद्रमुखी और समास है कर्मधारय समास। तीन शूलों का समाहार, इसका समास साधित होगा त्रिशूल और ये समास है द्विगु समास। देखिए नेक्स्ट है पथ से भ्रष्ट, इसका समास समास साधित है पथ भ्रष्ट और ये समास है तत्पुरुष समास। राजा की माता राजमाता और ये समास है संबंध तत्पुरुष समास। सत्य और असत्य, सत्य असत्य और इसका समास होगा द्वंद्व समास। देखिए दस नंबर, निम्नलिखित में से किन्हीं दो मुहावरों का प्रयोग करो। देखिए पहला है नाक का बाल, इसका अर्थ होता है अत्यंत प्यारा। इस इससे वाक्य बनेगा राम मंत्रियों के नाक का बाल है। ठीक है, दूसरा है आस्तीन का सांप, इसका अर्थ होता है कपटी मित्र। इससे वाक्य बनेगा उससे सावधान रहो, आस्तीन का सांप है वह। देखिए दूसरा है हाथ काट कर देना, इसका अर्थ होता है लिख कर देना। इससे वाक्य बनेगा जिस काम को हम ना कर सके उसे हाथ काट के उसे हाथ काट कर नहीं देना चाहिए। ठीक है, अगला है दाल न गलना, इसका अर्थ होता है बात न बनना। ठीक है, वाक्य बनेगा मोहन के दोस्त के साथ दाल नहीं गलती है।
और लास्ट है, अंधे के हाथ बटेर लगना। इसका अर्थ होता है बिना प्रयास बड़ी सफलता पा लेना, ठीक है। इससे वाक्य बनेगा, उसे बिना पढ़े लिखे नौकरी मिल गई तो अंधे के हाथ बटेर लग गई, ठीक है। देखिए ग्यारह नंबर है, निम्नलिखित में से किसी एक वाक्य को संयुक्त वाक्य में परिवर्तित करो। क नंबर है, बादल घिरते ही मयूर नृत्य करने लगे। तो इसका आंसर होगा, बादल घिरा और मयूर नृत्य करने लगे। ख नंबर है, बाजार जाके फल खरीद लाओ। इसका होगा, बाजार जाओ और फल खरीद के लाओ, फल खरीद लाओ। ग नंबर है, मोहन के आने पर दीपक चला गया। इसका होगा, मोहन आया और दीपक चला गया। बारह नंबर है, देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करो। राम के अनेकों नाम हैं, तो इसका शुद्ध वाक्य होगा, राम के अनेक नाम हैं, ठीक है। ख नंबर है, आखिर दाल रोटी कैसे निभेगी। इसका होगा, आखिर दाल रोटी कैसे चलेगी। देखिए ग नंबर, बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती है। तो इसका होगा, बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं। घ नंबर, तीन स्त्री ने चित्र बनाए। इसका होगा, तीन स्त्रियों ने चित्र बनाए। देखिए अंगा नंबर होगा, वह विलाप करके रोने लगी। इसका होगा, वह विलाप करने लगी या वह रोने लगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पत्र लेखन। तेरह नंबर है, अपने जीवन उद्देश्य के बारे में बताते हुए अपने पिताजी को एक पत्र लिखो, ठीक है। अथवा अपने क्षेत्र की गंदगी के समस्या के समाधान हेतु अपने नगर पालिका के अधिकारी को एक पत्र लिखो। अब ये परिपूरक पाठ से है। चौदह नंबर देखिए, पाठ्यक्रम के द्वितीय पाठ वैचित्र्यमय असम में सन्निविष्ट किन्हीं दो जनगोष्ठियों के संक्षिप्त परिचय दो। ख नंबर है, पाठ्यक्रम के द्वितीय पाठ विचित्रमय असम में सन्निविष्ट किन्हीं दो जनगोष्ठियों के विशेष रूप से अपना योगदान देने वाले दो व्यक्तियों पर टिप्पणी लिखो। ये क और ख ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये दोनों क्वेश्चन आएगा ही एग्जाम में, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा इसको। देखिए यहाँ से ग्रुप बी है, पंद्रह नंबर का देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के सटीक उत्तर दो। कौन नंबर है, श्रीमंत शंकर देव के अनुसार असली पंडित कौन है, उसकी क्या विशेषताएं हैं। ख नंबर है, कदम मिलाकर चलना होगा। कविता में कवि ने किस प्रकार की विपत्तियों में हंसते हंसते आगे बढ़ने की बात कही है। ग नंबर है, भारतीय एकता में अमीर खुसरो का क्या योगदान है? विस्तार पूर्वक लिखिए। घ नंबर है, अरुणिमा सिन्हा के जीवन में जो विपत्ति आई, उसकी चुनौती उसने किस प्रकार ग्रहण की? देखिए सोलह नंबर, निम्नलिखित विषयों में से किन्हीं एक पर अनुच्छेद लिखो। क नंबर है, जीवन में परिश्रम का महत्व। ख नंबर है, प्रदूषण की समस्या। ग है, विद्यार्थी और अनुशासन। घ है, कोविड नाइन्टीन एक आपदा। अंगा नंबर है, स्वच्छता अभियान। देखिए सत्रह नंबर, अनुप्रास अथवा यमक अलंकार का सोदाहरण परिचय दो। अठारह नंबर है, वीर अथवा हास्य रस का साधारण परिचय दो। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने अभी हिंदी एम I L दो हज़ार इक्कीस का हाफ ईयरली एग्जाम का question paper देखा। इसका हम लोग फुल सोल्यूशन देख लेते हैं। तो हमने इस question paper के सारे क्वेश्चन देखे और साथ ही उसके आंसर भी देखे। आशा करती हूँ कि आप लोगों के लिए ये वीडियो यूजफुल रहे। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों को मिलते रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.